Hello student, welcome to Mehta digital classes. तो बच्चों, हम हमारा एसएसटी का जो इतिहास पार्ट है उसका चैप्टर फर्स्ट कर रहे थे। उसके हमने कौन कौन से टॉपिक है जो कंप्लीट कर लिए थे। देखिए, आपका ये चैप्टर है कैसे, कब और कहाँ, ठीक है। इसमें हमने जो टॉपिक कंप्लीट कर लिए थे, एक बार उनको थोड़ा सा रिवाइज़ कर लेते हैं कि हमने कौन कौन से टॉपिक पढ़े थे। हमने एक तो पढ़ा था कि तारीखें कितनी महत्वपूर्ण होती है, डेट्स के बारे में, जो डेट होती है वो कितनी इंपॉर्टेंट क्यों होती है, ठीक है, ये हमने पढ़ा था। इसके बाद में कौन कौन सी डेट्स इंपॉर्टेंट होती है और हम अवधियाँ जो होती है वो कैसे तय करते हैं, इसके बारे में हमने पढ़ा था। एक हमने स्कॉटलैंड के जो अर्थशास्त्री है जेम्स मिल, उन्होंने जो एक बुक लिखी थी a history of British India, ठीक है, a history of British India, ये जो एक बुक लिखी थी ब्रिटिश भारत का इतिहास, ठीक है। इस बुक में उन्होंने क्या किया था, भारत को जैसे तीन कालखंडों में बांटा था। कौन कौन से थे? हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश। की सबसे पहले तो हिंदू जो उन्होंने राज किया, उसके बाद जो मुस्लिम जो मुगल शासक आए, उसके बाद में ब्रिटिश जो अंग्रेज़ों ने हम पे शासन किया था। तो इन तीन कालखंडों में विभाजित किया, ठीक है। इसमें हमने अलग अलग अवधियों के बारे में तीनों को अलग अलग पढ़ा था, ठीक है। आज हम इसके आगे का जो पार्ट है वो करने जा रहे हैं कि बहुत सारे हम ये पढ़ रहे थे कि बहुत सारे जो इतिहासकार हैं वो इस युग को क्या मानते हैं, जो ब्रिटिश जो युग था, जब अंग्रेज़ों ने हम पे राज किया था, ठीक है, हम गुलाम थे, तब जो है इतिहासकार इस युग को क्या मानते हैं कि औपनिवेशिक युग कहते हैं। कौन सा युग कहते हैं? औपनिवेशिक युग कहते हैं। तो ये औपनिवेशिक जो है वो क्या होता है, इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। Okay, let's start the chapter. इस किताब में आप पढ़ेंगे कि किस तरह अंग्रेज़ों ने हमारे देश को जीता और स्थानीय जो नवाब थे, राजा थे, राजाओं को दबा के उन्होंने शासन किया था हमारे ऊपर, ठीक है। आप देखेंगे कि किस तरह उन्होंने अर्थव्यवस्था, समाज है, जैसे हम पे नियंत्रण स्थापित कर लिया था, अपने सारे खर्चों को निपटाने के लिए राजस्व वसूल किया और अपनी ज़रूरत की चीज़ों को सस्ती कीमत पर खरीदा, निर्यात के लिए महत्वपूर्ण फसलों की खेती करवाई और इन सारी कोशिशों के कारण क्या बदलाव आए, ठीक है, इस सब के बारे में है कि अंग्रेज़ों ने कैसे मतलब हम पे जैसे हमें गुलाम बनाया तो उन्होंने जिस जिस चीज़ की उनको अपने लिए ज़रूरत थी उस हिसाब से उन्होंने देश को चलाया। मतलब अर्थव्यवस्था और समाज पे एक ऐसा कंट्रोल बना लिया, एक नियंत्रण स्थापित कर लिया कि सारे जो खर्चे थे अपने खर्चे निकालने के लिए उन्होंने जो टैक्स थे, राजस्व, वो वसूल करने स्टार्ट कर दिए और अपनी जो चीज़ों की, जिन चीज़ों की उनको ज़रूरत थी उन चीज़ों को तो सस्ती कीमत पे ख़रीद लिया। इसके अलावा जिन फसलों की ज़रूरत थी उसकी खेती करवाई, ठीक है। तो आप ये भी जानेंगे कि, कि ब्रिटिश शासन के कोशिशों के कारण, जो ब्रिटिश शासन के कारण यहाँ की मूल्य मान्यताएं हैं, पसंद नापसंद है, रीति रिवाज है, तौर तरीके, वो भी उनमें भी काफ़ी ज़्यादा बदलाव आए थे। जब एक देश जो होता है वो दूसरे देश के दबदबे में रहता है, मतलब दूसरे देश के आधिपत्य में रहता है, उसका गुलाम बन के रहता है, तो इस तरह से बहुत सारे उसमें चेंजेस आते हैं, ठीक है। राजनीतिक है, आर्थिक है, सामाजिक है, सांस्कृतिक है।
बहुत सारे बदलाव आते हैं। इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? उपनिवेशीकरण कहते हैं। ठीक है, किसी भी दूसरे देश का जब एक देश पे नियंत्रित हो जाता है तो उसकी वजह से देश की जो हर परिस्थिति में जो हर तरह की स्थिति, जैसे आर्थिक है, राजनीतिक है, सामाजिक है, सांस्कृतिक है, उसमें जो जो बदलाव आते हैं उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? उपनिवेशीकरण कहा जाता है। लेकिन जल्दी हम ये समझ जाएँगे कि सारे वर्ग और समूह इन बदलते हुए रूप को एक ही ढंग से अनुभव नहीं कर रहे थे। इसीलिए इस किताब को हमने अतीत का, यानी कई अतीतों पर केंद्रित ये नाम दिया गया है। इस आपकी बुक का यही नाम है, हमारे अतीत। तो हम किस तरह जानते हैं भारतीय इतिहास के पिछले 250 साल का इतिहास लिखने के लिए इतिहासकार कौन से स्रोतों का इस्तेमाल करते हैं? देखिए, प्रशासन जो है वो अभिलेख तैयार करता है, ठीक है, अभिलेख तैयार करता है। अंग्रेजी शासन द्वारा किए गए, तैयार किए गए जो सरकारी रिकॉर्ड्स थे, तो अंग्रेज़ों ने जब शासन किया था तो जो जो भी सरकारी रिकॉर्ड्स बनाए थे उन्होंने, इतिहासकारों का एक महत्वपूर्ण साधन होते हैं। मतलब उस समय जो जो घटनाएँ हुई थी, जो जो नियम कानून बनाए थे, उनका एक रिकॉर्ड था। तो ये जो भी सरकारी रिकॉर्ड थे ये बहुत महत्वपूर्ण थे। किसके लिए? इतिहासकारों के लिए। क्या करने के लिए? जानकारी एकत्रित करने के लिए कि उस समय क्या क्या हुआ था। अंग्रेज़ों की मान्यता थी कि चीज़ों को लिखना बहुत ही क्या होता है, महत्वपूर्ण होता है। उनके लिए हर निर्देश, <coughs> हर योजना, नीतिगत फैसले, सहमति, जांच को साफ-साफ लिखना, ये सब क्या था, बहुत ज़रूरी था। ऐसा करने के बाद में चीज़ों का अच्छी तरह से अध्ययन किया जा सकता था, उन पर वाद विवाद भी किया जा सकता था। समझदारी के चलते ज्ञापन, टिप्पणी, प्रतिवेदन पर आधारित शासन की संस्कृति पैदा हुई। अंग्रेज़ों को ये भी लगता था कि जो भी दस्तावेज़ है, ज़रूरी कागज़ है, ज़रूरी पत्र है, दस्तावेज़ है, उनको संभाल कर रखना ज़रूरी है, ठीक है। लिहाजा कि जो भी सरकारी जो दस्तावेज़ जो भी थे, अहम पत्र थे, उनको संभाल के रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लिहाजा उन्होंने सभी शासकीय संस्थानों में अभिलेख कक्ष बनवा दिए, ठीक है। अभिलेख, अभिलेखागार क्या होता है, जहाँ पे इस तरह के जो कागजात है, सरकारी जो रिकॉर्ड्स है, उनको सुरक्षित रखा जाता है, उन्हें अभिलेखागार कहते हैं। अभिलेख कक्ष भी बनवा दिए गए, ठीक है, उनको सुरक्षित रखने के लिए। तहसील के दफ्तर, कलेक्ट्रेट, कमिश्नर के दफ्तर, प्रांतीय सचिवालय, कचहरी, सबके अपने रिकॉर्ड रूम होते थे। महत्वपूर्ण दस्तावेजों को बचाकर रखने के लिए अभिलेखागार और संग्रहालय जैसे संस्थान भी बनाए गए। अभिलेखागार वही जो भी बताया मैंने आपको कि ये जो रिकॉर्ड्स है, जो दस्तावेज़ है, कागजात है, पुस्तकें हैं, उनको सुरक्षित रखा जा सके जिस जगह पे, ठीक है, एक लाइब्रेरी टाइप की, तो उसे अभिलेखागार कहा जाता है। <clears throat> मतलब संग्रहण करके रख सके हम उन चीज़ों का। 19वीं सदी की शुरुआत में प्रशासन की एक शाखा से दूसरी शाखा के पास भेजे गए पत्रों और ज्ञापनों को आप आज भी अभिलेखागारों में देख सकते हैं।
ठीक है, इसीलिए सुरक्षित रखे जाते थे कि हम भविष्य में कभी भी उन्हें देख सकें। वहाँ आप जिलाधिकारियों द्वारा तैयार गए, किए गए नोट्स, रिपोर्ट्स पढ़ सकते हैं। ऊपर बैठे अफसरों द्वारा प्रांतीय अधिकारियों को भेजे गए जो भी निर्देश और सुझाव है वो आप देख सकते हैं। उन्नीसवीं सदी के शुरुआती सालों में इन दस्तावेज़ों की सावधानी पूर्वक नकलें भी बनाई जाती थी। ठीक है, उन्हें खुशनसीबी के माहिर, खुशनवीसी के माहिर कहते, लिखते थे। खुशनवीसी या सुलेख नवीस, ये देखिए खुश नवीसी या फिर सुलेख नवीस, ये कौन थे, किन्हें, किन लोगों को कहा जाता था कि जो लोग इनकी नकल बनाते थे, कार्बन कॉपी जीरोक्स मतलब बनाते थे, जो बहुत ही सुंदर ढंग से चीज़ों को लिखते थे, उन्हें कहा जाता था। क्या कहा जाता? खुश नवीसी या फिर सुलेख नवीस। ठीक है, मतलब सुंदर तरीके से ढंग से जो चीज़ों को लिखते थे। फिर उन्नीसवीं सदी के मध्य तक क्या हुआ था, छपाई की तकनीक भी, आ, पहले तो सिर्फ प्रतियों को लिखा जाता था, उनको कॉपी की जाती थी लिख के, लेकिन फिर धीरे धीरे जो छापे खाने वगैरह, ये प्रिंटिंग जो फैक्ट्रियाँ थी, ये सब बनने लग गई। उसके बाद में इस तकनीक के सहारे प्रत्येक सरकारी विभाग के कार्रवाइयों के जो दस्तावेज़ है उनकी क्या बनाई जाने लगी, जीरोक्स कॉपी बनाई जाने लगी, प्रतियाँ बनाई जाने लग गई। ठीक है, अब है आगे सर्वेक्षण का बढ़ता महत्व। तो औपनिवेशिक जो शासन था उसके दौरान सर्वेक्षण का चलन भी बहुत महत्वपूर्ण हो गया था। अंग्रेज़ों का विश्वास था कि किसी भी देश पे यदि शासन करना होता है तो उसको सही ढंग से चलाना, उसको सही ढंग से जानना ज़रूरी था। सर्वेक्षण मतलब अच्छी तरह से जांच पड़ताल करना, हर हर चीज़ को देखना, सर्वेक्षण करना, सर्वे करना हर चीज़ का। उन्नीसवीं सदी की शुरुआत तक पूरे देश का नक्शा तैयार करने के लिए बड़े-बड़े सर्वेक्षण किए जाने लग गए। ठीक है, भाई उनको इस देश पे राज करना था तो उनका मानना था कि पूरी तरह से उस देश को पहले अच्छे से जानना ज़रूरी है, तभी हम उस पर पूरी तरह से शासन कर सकते हैं। तो उन्नीसवीं सदी की जब शुरुआत हुई तो पूरे देश के लिए एक नक्शा तैयार करना था और जिसके लिए सर्वेक्षण किए गए। तो गाँव में क्या किया गया, राजस्व सर्वेक्षण किए गए और इन सर्वेक्षणों में धरती की सतह, <clears throat> मिट्टी की गुणवत्ता, वहाँ मिलने वाले पेड़ पौधे, जीव जंतु, स्थानीय इतिहास, फसलों, हर चीज़ के बारे में जानकारी एकत्रित की जाने लग गई। ठीक है, हर तरह की जानकारी। अंग्रेज़ों की राय में किसी इलाके का शासन चलाने के लिए इन बातों को जानना ज़रूरी होता है बहुत ज़्यादा। उन्नीस उन्नीसवीं सदी के आखिर से हर दस साल में क्या की शुरू की गई, जनगणना। हर दस साल में जनगणना की जाने लग गई। जनगणना के ज़रिए भारत के सभी प्रांतों में रहने वाले लोगों की संख्या, उनकी जाति, इलाके, व्यवसाय, इन सब की जानकारियाँ इकट्ठी की जाती थी। उसी समय जनगणना की शुरुआत हुई थी। इसके अलावा वानस्पतिक सर्वेक्षण, प्राणी वैज्ञानिक सर्वेक्षण, पुरातत्वीय सर्वेक्षण, मानव शास्त्रीय सर्वेक्षण, वन सर्वेक्षण आदि कई दूसरे प्रकार के सर्वेक्षण भी किए जाते थे। ठीक है, इस तरह से हर तरह की जानकारी इकट्ठी की जाती थी। अधिकृत रिकॉर्ड से क्या पता नहीं चलता है। रिकॉर्ड्स के इस विशाल भंडार से हम बहुत कुछ पता लगा सकते हैं, फिर भी इस बात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। देखो, अधिकृत रिकॉर्ड से क्या पता नहीं चलता। अधिकृत रिकॉर्ड्स मतलब जो रिकॉर्ड, जो सरकारी दस्तावेज, जो रिकॉर्ड्स उन्होंने बनाए थे और सुरक्षित रखे थे, उन रिकॉर्ड से हम ऐसी कौन सी बात, हर बात तो पता नहीं कर सकते थे, कौन कौन सी बातें जो उनसे पता नहीं हो सकती थी सरकारी रिकॉर्ड जो थे। तो हमें इससे हमें यही पता चलता है कि सरकारी अफसर जो है वो क्या सोचते थे सोचते थे। मतलब वो रिकॉर्ड्स उन अफसरों द्वारा ही लिखे गए थे, तो उन्हों, उनका जो क्षेत्र था देखने का, जहाँ जहाँ उन्होंने देखा है, जहाँ जो सोचा, जो समझा, वही उन्होंने लिखा। मतलब सरकारी अफसर क्या सोचते थे, उनकी दिलचस्पी जिस चीज़ में थी और बाद में वे किन चीज़ों को बचाए रखना चाहते थे, उन्हीं के बारे में उन्होंने लिखा। तो इन रिकॉर्ड से तो हमें सिर्फ यही, हमें ये समझ, समझने में हमेशा मदद नहीं मिलती कि देश के, उन्होंने देश के हर एक व्यक्ति के बारे में थोड़ी ना जानकारी हासिल की थी। सिर्फ वो अपने आसपास और अपनी समझ और उनकी ज़रूरत के हिसाब से जो महसूस किया वही उन्होंने रिकॉर्ड्स बनाए। दूसरे लोग क्या महसूस करते थे, उनकी कार्रवाइयाँ थी वो किस वजह से थी, ये नहीं पता था। इन बातों को जानने के लिए हमें कहीं और देखना होगा। जब हम ऐसे ही दूसरे स्रोतों की तलाश में निकलते हैं तो उनकी भी कोई कमी नहीं है, और भी रिकॉर्ड्स मिल जाते हैं, लेकिन सरकारी रिकॉर्ड्स के मुकाबले उन्हें ढूंढना ज़रा मुश्किल होता है। सरकारी रिकॉर्ड्स तो क्या है कि उन सुरक्षित रखे जाते हैं, इसलिए उन्हें ढूंढना मुश्किल नहीं है। लेकिन और चीज़ों को जानने के रिकॉर्ड्स, इस लिहाज से लोगों की डायरियाँ, कुछ विशेष महान जो व्यक्ति अपनी डायरियाँ लिखते थे, या तीर्थ यात्राएँ, यात्रा यात्रियों के जो संस्मरण हैं, महत्वपूर्ण लोगों की आत्मकथाएँ जो है, स्थानीय बाज़ारों में बिकने वाले लोकप्रिय पुस्तक पुस्तिकाएँ हैं, ये सब महत्वपूर्ण हो जाती थी। किस लिए? अन्य जानकारी हासिल करने के लिए, अन्य तरह की जानकारी प्राप्त करने के लिए। जैसे जैसे छपाई की तकनीक फैली, अखबार छपने लगे, ठीक है, विभिन्न मुद्दों पर जनता में बहस होने लगी, नेताओं और सुधारकों ने अपने विचारों को फैलाने के लिए लिखा। धीरे धीरे अन्य जो विचारक थे, सुधारक थे, उन्होंने अपने विचारों को प्रस्तुत करने लगे, वो बुक्स लिखनी शुरू की उन्होंने। कवि जो थे, उपन्यासकार थे, उन्होंने अपनी भावनाएँ व्यक्त करने लगे कविताओं के माध्यम से, उपन्यासों के माध्यम से, नाटकों के माध्यम से। तो इन सबसे भी आम उन लोगों ने, आम जो लोग थे जिनका, जिनको कोई नहीं देखने वाला था, उनके विचारों को भी प्रस्तुत करना शुरू किया। लेकिन ये सारे स्रोत उन लोगों ने रचे हैं जो पढ़ना लिखना जानते थे। भाई ये तो उन्होंने ही लिखा है जो पढ़ना लिखना जानते होंगे। एक आम व्यक्ति जो बिल्कुल उस समय पढ़ा लिखा ही नहीं था, वो अपने बारे हर फिर भी हर एक व्यक्ति तक, अनपढ़ है, एकदम गरीब है, उस तक पहुंचना फिर भी मुश्किल था। इससे हम ये पता नहीं लगा सकते कि आदिवासी है, जैसे किसान है, खदानों में काम करने वाले मजदूर है, सड़कों पर ज़िंदगी गुजारने वाले गरीब है, कि ये कैसे अनुभवों से गुजर रहे थे। ठीक है, तो ये जानना मुश्किल था। अगर हम थोड़ी और कोशिश करें तो हम इस बारे में भी जान सकते हैं। जैसे जैसे आप इस किताब में आगे बढ़ेंगे, आप इस, ये बात भी आप समझने लगेंगे। ठीक है ना। तो ये बच्चों, ये हमारा जो चैप्टर है ये कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, ये पूरा जो चैप्टर है फर्स्ट आपका चैप्टर हमने आज ये कंप्लीट कर लिया है, पूरा रीड कर लिया है, कैसे, कब और कहाँ, ये इसका शीर्षक था चैप्टर का। तो इससे संबंधित जो भी बाकी जो कुछ क्वेश्चंस तो मैं आपको मैंने सेंड कर दिए थे, आपने I hope कर लिए होंगे अपनी नोटबुक में। बाकी जो भी बचे हुए प्रश्न इसके हैं वो आपको भेज दूँगी मैं, आप अपना ये जो चैप्टर है कंप्लीट कर लिए। इसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, I hope आपको समझ में आ गया होगा। आपको ये लिखना भी और लर्न भी करना है। ठीक है, ओके, thank you.